आज मैं बहुत ही हेल्दी नाश्ता लेके आई हूँ। इसे बच्चे के टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं और यकीन मानिए बच्चा जो है टिफ़िन बॉक्स को एकदम फिनिश करके ही आएगा। आप इसे ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं। बहुत ही हेल्दी नाश्ता इस रेसिपी को, इस नाश्ते को एक बार ज़रूर अपने घर में ट्राई करिएगा। और चलिए बनाते हैं आज की हेल्दी नाश्ता रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी है। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक कप बेसन और इसे मैंने बड़े चम्मच से नापा तो यहाँ पर ढाई चम्मच ये बेसन है, आप ज़रूरत अनुसार ले सकते हैं। तो चलिए बेसन को साइड में रख देते हैं और अपनी मनपसंद की कुछ सब्जियाँ ले लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक गाजर, एक शिमला मिर्च और एक प्याज। इसे अच्छे से चॉप्ड कर लेंगे। आजकल तो हर घर में चॉप, चॉपर मशीन है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमारी सब्जियाँ चॉप्ड हो चुकी हैं। इसे बेसन में डालेंगे, ऐड करेंगे और इसमें अब डाल देंगे थोड़ी सी अजवाइन और डाल देंगे थोड़ा सा हींग। हींग बहुत ही ज़रूरी है, इससे डाइजेशन भी सही रहता है और खाने में स्वाद भी आता है। अब एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, ये खाने में ज़्यादा कोई तीखा नहीं होता है। अब डालूँगी यहाँ पर मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर और डालूँगी मैं यहाँ पर एक चम्मच पिसा धनिया पाउडर और कोई मसाला इसमें मुझे ऐड नहीं करना है, ये सफिशियंट है। इसके बाद मैं डाल दूँगी चॉप्ड किया हुआ हरी मिर्च। अगर बच्चे के टिफ़िन के लिए बनाना है तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर डाल दूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका घोल तैयार करना है। बैटर का जो घोल है वो ज़्यादा ना गाढ़ा हो और ना ही पतला हो, थोड़ा थिक होना चाहिए, गाढ़ा होना चाहिए। अब हमने यहाँ बैटर तैयार कर लिया है। अब एक तवा रखेंगे और थोड़ा सा इस पर घी या बटर या तेल लगाएंगे। आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं, ब्राउन या नॉर्मल ब्रेड। यहाँ पर मैंने सादा ब्रेड लिया है और इसमें हल्का हल्का डिप करके और फ्राई पैन पे मैं इसे, जब तक ये फ्राई हो रहा है चलिए पनीर का स्लाइस बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है और इसको इस तरह से स्लाइस में काट लेंगे और इस पर अब हम सीजनिंग करेंगे। सीजनिंग के लिए मैंने पिज़्ज़ा ऑर्गेनो लिया है और चिली फ्लेक्स लिया है। आप अपनी मनपसंद का कोई भी सीजनिंग ले सकते हैं और इसको हम उलट पलट के सेक लेंगे। ये नाश्ता दोनों तरफ से हमारा सीख चुका है। चलिए अब इसे हटा लेते हैं एक प्लेट में। इसके बाद हमने जो अभी सीजनिंग करके पनीर का स्लाइस रखा है, थोड़ा सा बटर या तेल या घी जो भी आप डाल के इसको दोनों साइडों से सेक लेंगे। जिधर से मैंने पिज़्ज़ा ऑर्गेनो और चिली फ्लेक्स डाला था उधर से एक बार सेक लेंगे। फिर उसके बाद ऊपर से हम पिज़्ज़ा और ऑर्गेनो सीड्स वगैरह जो भी आपको पसंद है, यहाँ पे भुना जीरा पाउडर भी ले सकते हैं, चाट मसाला भी ले सकते हैं, जो आपको सीजनिंग पसंद है वो आप ले सकते हैं। लेकिन बच्चों को ये सब चीज़ें बहुत पसंद आती हैं और बच्चे इसे टिफ़िन में बहुत ही अच्छे से पसंद करते हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और अपने बच्चे के टिफ़िन में ज़रूर दीजिएगा।
इसे बड़े बूढ़े सभी पसंद करते हैं और बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। तो यह हमारा पनीर भी सिक चुका है। अब चलिए सैंडविच बनाते हैं। ब्रेड पे रख करके दोनों साइडों से दबा करके और इसको ऐसे चाकू से हम काट देंगे। तो ये मज़ेदार हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। इसे ज़रूर अपने बच्चे के lunch box में दीजिएगा। यकीन मानिए बच्चा बिल्कुल फिनिश करके ही आएगा। आप इसे हरी चटनी या टोमेटो केचप के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो यह हमारी रेसिपी कैसी लगी? फ्रेंड्स में, फैमिली में शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे। Bye bye.